नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है vivo v20। आपके पास vivo v20 है या फिर vivo v20 Pro है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में यहाँ पे अगर आपको OTG से कनेक्टेड रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है कनेक्शन में, या फिर आपका USB tethering में प्रॉब्लम आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आपको कैसे फिक्स करना है, तो चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो नॉर्मली अगर आप यहाँ पे इसको कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आ जाता है, लेकिन अगर आपके सामने ये ऑप्शन नहीं आ रहा है इसके कनेक्शन का, तो यहाँ पे आपको चले जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको ब्लूटूथ एंड डिवाइस पे क्लिक करना है और यहाँ से OTG अपना ऑन कर देंगे, तो यहाँ पे ये ऑप्शन आने लग जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से आप अपना डेटा वगैरह शेयर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको USB tethering की प्रॉब्लम आ रही है, कनेक्ट नहीं हो पा रहा है USB, तो यहाँ पे आपको चले जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे मैं आपको डेवलपर ऑप्शन ऑन करवाने वाली हूँ पहले तो। तो डेवलपर ऑप्शन ऑन करने के लिए यहाँ पे आपको अबाउट फ़ोन पे क्लिक करना है, और इसके बाद यहाँ पे आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे बिल्ट नंबर पे ऐसे छः सात बार आपको क्लिक करना है, और जो भी आपने पैटर्न लॉक लगा रखा है वो ड्रॉ कर देंगे। तो डेवलपर ऑप्शन आपका ऑन हो चुका है। तो डेवलपर ऑप्शन आपको मिलेगा बैक करके, तो आप बैक कर देंगे और यहाँ पे आप ऐसे सर्च में जाएंगे और डेवलपर ऑप्शन लिखेंगे, तो ये रहा आपका डेवलपर ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये ऑन करके आपको ऐसे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको USB debugging पे क्लिक करना है, ऑन करके ओके कर देंगे। और यहाँ पे अगर कनेक्शन से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, डिसकनेक्शन हो रहा है, तो यहाँ पे रिवोक USB कर देंगे, तो जो फालतू के कनेक्शंस हो रखे हैं ऑलरेडी तो वो डिसकनेक्ट हो जाएंगे और आपके डिवाइस से ये कनेक्ट हो जाएगा। तो आपको ये दोनों चीज़ें कर लेनी है, और इसको आप डिफ़ॉल्ट में भी सेट कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट में सेट करने के लिए आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे, डिफ़ॉल्ट USB कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे जब भी आप अपना USB connect करते हैं तो आपको किस टाइप का ऑप्शन देखने को मिलना चाहिए, जैसे कि आपका फाइल ट्रांसफ़र होना चाहिए हमेशा, या फिर USB tethering होना चाहिए, मिडी प्ले करना चाहते हैं तो आप इस पे कर सकते हैं, PTP करना चाहते हैं तो आप इस पे कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नो डेटा ट्रांसफ़र पे रहने देती हूँ, बिना मेरी परमिशन के यहाँ पे कोई भी डेटा ट्रांसफ़र नहीं होगा, तो मैं इस पर रहने देती हूँ डिफ़ॉल्ट। आप इन सब में से चूज़ कर सकते हैं, तो वो आपका डिफ़ॉल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।